नमस्कार दोस्तों सौगत है आपका हमारे चैनल में आज मैं पांच मुखी रुद्राक्ष के उपर ये वीडियो लेके आया हूं हमारे ग्रंथों में पांच मुखी रुद्राक्ष को सबसे शुब और पुन्यदाई रुद्राक्ष माना गया है इससे यश्कीर्ती भैवव इत्यादी आते हैं जो भी पांच मुखी रुद्राक्ष को धारण करता है उसे मानसिक शांती बुरी आदुतों से छुटकारा मंतर की सिद्धी पवित्र विचार ये सब पांच मुखी रुद्राक्ष के द्वारा प्राप्त किये जा सकते हैं पांच मुखी रुद्राक्ष धनू और मीन राशी वाले तथा वैपारी जिनका भी बिजनस है ऐसे लोग धारण करें तो काफी फलदाई होता है और जो इसका सबसे बड़ा अगर हम बात करें पुखराज की और पांच मुखी रुद्राक्ष की तो पांच मुखी रुद्राक्ष पुखराज से ज़्यादा लाबधायक हैं और ये उससे सस्ता भी है आपको मार्केट में रुद्राक्ष से ये कम पैसों में मिल जाएगा और इसका बेनिफिट उखराज से ज़्यादा है तो पांच मुखी रुद्राक्ष धनू और मीन राशी और जो भी बिजनसमेन है वो धारन कर सकते हैं पांच मुखिर उद्रक्ष धारन करने की जो दिन है वो है सोमवार और सुभा कोशिश की जिए कोई भी मंत्र या पूजा पाठ है वो आठ बजे से पहले ही खतम हो जानी चाहिए तो मैं इसमें सेज़ेस्ट करूँगा कि आप छे से आठ के बीच के अंदर सोमवार को अपना शना नित्यादी करके पूजा पाठ करके ओम हरींग नमा ओम हरींग नमा इस मंत्र का 108 बार जाप करें और जाप करने के बाद काले धागे में ध्यान से इसे नोट करिएगा काले धागे में आपको 5 मुखी रुदराक्ष को गले में धारण करना है मंत्र उचारण इसकी शुद्धी के बाद भगवान शिव आपकी हर्मानों कामना पूरी करें इसी आश्चा के साथ ये वीडियो समाप्त करता हूँ अगली वीडियो 6 मुखी रुदराक्ष पे आपके लिए शिग्र लेकर उपस्तित होंगा धन्याबाद